करनाल के गाउं जनेश्वरों में सडक दुरघटना में शम्षाद नामक व्यक्ति की मौत होने का मामला प्रकाश में आया है बताया जा रहा है कि शम्षाद हर रोज की तरह सुवे सेर करने के लिए निकला था इस दोरान पीछे से एक वेन ने आकर जोरदार टक कर मार दी जिसमें उसकी मौत हो गई वह एक अन्य व्यक्ति घायल हो गया घायल व्यक्ति को इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया है वही शम्षाद के शव को पोस्ट मॉटम रूम में रखा गया है गाउ निवासी नवाब ने बताया कि इस दुर घटना की सूचना तुरंद पुलिस को दी गई पुलिस ने मौके पर पहुँचकर आवश्चक कारवाई करते हुए शव को कबजे में लेकर कलपना चावला मेडिकल कॉलेज के मौचरी हाउस में भिजवा दिया है इस घटना से मौतक शम्षाद के परिजनों में गहरा शोक व्यापत है परिजनों ने कहा कि मौतक शम्षाद चिनाई का कार्य करता था और थोड़ा बहुत मेहनत मजदूरी कर घर का पालन पोश्चन कर रहा था उन्होंने बताया कि शम्षाद की उम्रे लगबग 50 से 55 वर्ष है शम्षाद अपने पीछे चार बच्चे छोड़ गया है इस घटना से परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है फिलाल वेन चालक फरार है गाउंवाला ने गाड़ी का नमबर नोट कर पुलिस को दे दिया है फिलाल अभी तक गाड़ी का नमबर वेरिफाई नहीं हो पाया है इस घटना से सम्षाद के परिजनों पर दुखों का पहा तूट गया है पुलिस मामले का संग्यान लेकर जरूरी कारवाई कर रही है किया नमत थे हैं इनका सम्षाद तो फुलिस कारवाई होगी ये हमाने किसे 장 Shapu कितने गाल है इस इसमें एक कित नमत हूगी है सम्षादी और एक जोगिंदर दोस्तेने के साथ थे हो गाल है तो ये सम्षाद शाथे शिदा साथ था था? उलेgen input साथ 60 साल के में thesis कितने बत्य आई ने? चार बत्य आई क्या काम करता ला? चिडाय काम करता ले, मिस्त्री है गाउं में? विटी की जडाले आपका नम? मिरनवावी क्या लगते हैं आपके? बस नोन है ऐसे ही लेटेस को बरे पाने के लिए बल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घंडे वादी